हाय बच्चा लोगों, कैसे हैं आप? और मैं विनय गुप्ता स्वागत करता हूं आपके अपने channel Kjb science easy learning. बहुत ही अच्छा चैनल जो आपकी स्टडी में बहुत हेल्पफुल होता है बच्चों। सीबीएसई से रिलेटेड सारी क्लासेस में हम science, maths, chemistry, physics, maths, biology, इन सारी सब्जेक्ट्स को डील करते हैं। तो चलिए बच्चों, आज से हमने शुरू किया क्लास टेंथ साइंस की एमसीक्यू सीरीज को, जो आपके फर्स्ट टर्म एग्जाम्स में, बोर्ड एग्जाम्स में काफी अच्छे मार्क्स दिलाने में हेल्पफुल होगी। एक एक चैप्टर में से हमने पांच पांच चार चार पांच वीडियो को हमने आपके सामने आपकी हेल्प के लिए बच्चों लाएंगे, जिससे कि आप इनकी प्रैक्टिस करके अपने बोर्ड एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। याद रखिए, वीडियो को प्रॉपर तरीके से देखिए पहले और फिर सारे क्वेश्चंस को आप अपनी कॉपी में नोट डाउन करिए, क्योंकि यही सारे क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जाम्स में आएंगे पक्का। तो अगर आप इनको ढंग से करते हैं, थोरोली रिवाइज करते हैं, पूरी वीडियोस को देखते हैं, तो पक्का आपके 95 प्लस मार्क्स जरूर आएंगे बच्चों। अगर आपको वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगे, इंपॉर्टेंट लगे और आपको लगे कि आपको कुछ फायदा हुआ है, तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और सारे वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया बच्चों। तो चलिए शुरू करते हैं आज से पहला part, first chemical reaction and equation, class ten science MCQ series. और आइए मूव करते हैं, this is passage number one. अभी पैसेज की फॉर्म में मैंने एमसीक्यू पूछे, जरूरी नहीं है कि पैसेज की फॉर्म में आए, बट आपको पैसेज देने का ये फायदा है कि आपको वो टॉपिक पूरा क्लियर हो जाएगा, जिससे कि आप कंसेप्ट को क्लियर कर सकें। क्लियर? तो चलिए, पैसेज जब भी आए पेपर में बच्चों, तो जो आपको कीवर्ड्स हैं उन्हें आप अंडरलाइन जरूर करें। अंडरलाइन करेंगे जिससे आपको पता चल जाएगा। तो इस क्वेश्चन में डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है, आपको डायग्राम में क्या कह रहा है वॉच ग्लास में हम क्या कर रहे हैं बेटा, मैग्नीशियम रिबन को हीट कर रहे हैं, तो वॉच ग्लास में एक पाउडर बन रहा है। तो क्लीन मैग्नीशियम रिबन ओके को हमने बर्न किया बच्चों, तो हमें एक ऐश बन जाती है वॉच ग्लास में। तो जो मैग्नीशियम रिबन है बच्चों, उसको हमेशा हमें अपनी आई से दूर रखना चाहिए। आई से क्यों दूर रखना चाहिए? आई या कोई भी केमिकल्स हो, जब आप प्रैक्टिकल्स कर रहे हैं केमिस्ट्री की लैब में, तो हमेशा अपनी आई से, अपनी बॉडी से दूर रख के करिए, क्योंकि हमारे लिए हार्म भी हो सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बच्चों, what is the colour of the powder collected in watch glass. अब देखिए, हमें कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो जब मैग्नीशियम को हम बंद करते हैं बच्चों ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, तो आपका एमजीओ बन जाता है। बैलेंस करेंगे टू टू, और जो एमजीओ बनता है बच्चों वो किस कलर का होता है? व्हाइट कलर का। तो आपको कंसेप्ट क्लियर होगा तभी आप व्हाइट, ग्रे, ब्लैक और ब्राउन में से टिक लगा पाएंगे, और टिक होगा व्हाइट। क्लियर? तो इस तरह से पहला क्वेश्चन था, what is the colour of the powder collected in watch glass, MgO white. Clear? चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। और क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है which type of change occur in the above experiment. आपने देखा केमिकल चेंज हुआ, आपने देखा एक न्यू सबस्टेंस बना, और न्यू सबस्टेंस जब बनता है बच्चों न्यू सबस्टेंस जब बनता है तो पक्का कौन सा चेंज होता है बच्चों? केमिकल चेंज होता है। क्लियर? आपको पता होगा chemical reactions, chemical change. What is the chemical name of the powder collected in watch glass? अब आपको इसके लिए आपको रिएक्शंस आनी चाहिए। अभी मैंने ऊपर भी लिखाई थी, दोबारा लिख दे रहा हूँ। M G plus O two gives M G O. Reaction बहुत इंपॉर्टेंट है। और दिस इज मैग्नीशियम ऑक्साइड, आपको नाम पता होना चाहिए। तो मैग्नीशियम ऑक्साइड है बच्चों, वॉच ग्लास में कलेक्ट होगा, हमारा करेक्ट चॉइस होगा third, third is the magnesium oxide. Clear? समझ में आ रहा है सबको बच्चों? नेक्स्ट मूव करते हैं question number four, which of the following determines the occurrence of chemical reaction. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों। आपको कैसे पता चलेगा कि कोई रिएक्शन हो रही है या नहीं हो रही है, तो उसको पाँच कैरेक्टर से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। पहला आपके सामने दिया हुआ चेंज इन स्टेट, दूसरा change in colour, third change in temperature, और चौथा मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं जो दिया नहीं है यहाँ पे, that is evolution of gas, evolution of gas. Fifth formation of precipitate. Clear बच्चों, समझ में आ रहा है? अब क्योंकि यहाँ पे तीनों ऑप्शन करेक्ट है आपके, change in state, change in colour, change in temperature, तो पक्का आपका जो फाइनल आंसर होगा that is all of the above. Try करिए, थोड़ा सा ट्रिक भी लगा सकते हैं। जब भी ऑल द अबव वाला आंसर होता है, मोस्टली 90% केसेस में वो आंसर करेक्ट होता है, बट हाँ 90% बोल रहा हूं, 10% में वो गलत भी हो सकता है, इसलिए आपके कंसेप्ट क्लियर होना जरूरी है। क्लियर? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था fourth question. Clear? Next move करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ बच्चों। State true और false, powder is always formed whenever chemical reaction take place. No, it's not necessary कि हमेशा पाउडर ही बने। केमिकल रिएक्शन में प्रेसिपिटेट भी बन सकता है, गैस भी बन सकती है, कुछ भी बन सकता है। इसीलिए ये स्टेटमेंट कैसा है बच्चों? फॉल्स। ये थी आपकी पैसेज नंबर वन। समझ में आया बच्चों? इसी तरह से अब हम पैसेज नंबर टू को डिस्कस करते हैं। पैसेज की फॉर्म में देने का मैं रीजन बता चुका हूं, जिससे आपको वो टॉपिक भी क्लियर हो जाए। क्लियर? अगर डायरेक्ट मैं MCQs देता तो आपको प्रॉब्लम आती ना कि सर कहां से आया है। तो अब ये टॉपिक है वो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स के स्टडी में से आया है। आपको मैं बता दूं, रिएक्टेंट्स जो लिखे जाते हैं बच्चों वो हमेशा लेफ्ट हैंड साइड पे लिखे जाते हैं, अगर एक से ज्यादा है तो उनके मिडिल में प्लस साइन लगा देते हैं। इसी तरह बच्चों प्रोडक्ट्स को हमेशा राइट हैंड साइड पे लिखा जाता है और with the plus sign between them. देखिए मैं अंडरलाइन कर रहा हूं ना, आप भी जब कॉपी में नोट डाउन करें तो आप इसे अंडरलाइन कर लें, जिससे आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाए। और रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच में याद रखना बच्चों, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच में इस तरह से एक एरो होना चाहिए, इसे एरो हेड पॉइंट्स कहते हैं, एरो हेड पॉइंट्स। ओके, याद रखिए कभी भी इक्वल्स नहीं लगाते हैं। ओके, तो अब फर्स्ट क्वेश्चन इसी बेस पर पूछा गया है कि which of the following represent the word equation of formation of water.
क्लियर? तो first hydrogen plus oxygen gives water, बिल्कुल करेक्ट है फर्स्ट, क्योंकि इसमें हाइड्रोजन प्लस दो दोनों रिएक्टेंट हैं, वाटर को फॉर्म कर रहे हैं। अब सेकंड वाला क्यों रॉन्ग है, आपको पता चल रहा है कि दो रिएक्टेंट जब कंबाइंड होते हैं माइनस साइन नहीं आएगा, प्लस साइन आएगा। This is the wrong. Hydrogen plus oxygen equals to water, equals to नहीं बोलते बच्चों, मैंने बोला एरो हेड पॉइंट बनाते हैं, तो this is the wrong, this okay, और this is also wrong. Clear? अब देखिए बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसमें, वो बोथ फर्स्ट और थर्ड पे टिक लगा देते, गलत होता। No, first is the correct choice. बहुत 90% बच्चे गलत कंफ्यूज होते हैं इस क्वेश्चन में और पक्का वो गलत करके आते हैं पेपर में। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कितना इजी था, फिर भी गलत करते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, पैसेज टू का। Magnesium plus oxygen magnesium oxide. हमें बताना है बच्चों इस वर्ड इक्वेशन में रिएक्टेंट कौन कौन से हैं। आपको पता है reactants left side, left hand side पर होते हैं, तो मैग्नीशियम और ऑक्सीजन जो आपको दिख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड पर, बॉक्स पे डाल दे रहा हूं मैं, मैग्नीशियम और ऑक्सीजन ये दोनों ही रिएक्टेंट हैं, तो मैग्नीशियम भी है ऑक्सीजन भी है, both first and second means third is the correct choice. सबको आ गया बच्चों, third is the correct choice आ गया होगा। Next, state true और false. Word equation is the shortest way of representing chemical equation. No no no, word equation कभी भी शॉर्टेस्ट वे नहीं होती, हमेशा फॉर्मूला और सिंबल्स की फॉर्म में लिखना बच्चों, that is the shortest way. Clear? तो this is the false statement, second is the correct choice. Magnesium plus oxygen magnesium oxide, which are the product in the above word equation. आपको पता है प्रोडक्ट हमेशा कौन सी साइड में होते हैं बच्चों, that is right hand side, और प्रोडक्ट कौन सा दिख रहा है इसमें बच्चों, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो मैग्नीशियम नहीं होगा, ऑक्सीजन नहीं होगा, बोथ वन एंड टू नहीं होंगे, magnesium oxide is the correct choice. देखिए धीरे धीरे आपको सब पता चल रहा है कि मैं दोनों पे, मतलब मैं एक एक ऑप्शन को डिस्कस कर रहा हूं। क्लियर? तो आपको आ रहे होंगे पक्का, इजी क्वेश्चन है बट पेपर में आ सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ मूव करते हैं बच्चों। Which of the following represent the direction of reaction. मैंने आपको बताया था this is arrow head point, this is the representation, not plus sign. Plus sign नहीं रिप्रेजेंट करता, प्लस तो इंडिकेट करता है कि if there are more reactant, और plus sign indicate if there are more than one product. तो arrow head is the correct choice. तो ये दो टॉपिक हमने कवर अप किए बच्चों आज के MCQs के टॉपिक में।
अब हम मूव करते हैं पैसेज नंबर थ्री, और पैसेज नंबर थ्री आपको देख रहे हैं कि रिएक्टेंट से प्रोडक्ट्स बन रहे हैं। जब भी रिएक्शन होती है तो बच्चों हमें बैलेंस करनी पड़ती है, बैलेंसिंग करनी पड़ती है। और बैलेंसिंग क्यों की जाती है इसके लिए आपको पता होना चाहिए law of conservation of mass. Law of conservation of mass को फॉलो करने के लिए हम बैलेंसिंग करते हैं, और आपको पता होगा mass can neither be created nor be destroyed. Clear? पक्का? इसका मतलब है कि जो प्रोडक्ट साइड में जितने भी एलिमेंट्स हैं उनका टोटल मास, अंडरलाइन जरूर करिए, equals to the total mass of the elements present in the reactants. Clear? Means number of atoms of each element remain the same before and after a chemical reaction. इसलिए हमें एक अनबैलेंस इक्वेशन को क्या करना पड़ता है, बैलेंस। और ये मुझे लगता है पैसेज नंबर थ्री बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर पेपर में आनी चाहिए आपके में। तो बैलेंसिंग क्यों की जाती है इसका रीजन आपको पता चल गया होगा, to fulfil law of conservation of mass. Clear बच्चों? तो चलिए अब इस पैसेज के बाद हम इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। First question, Mg plus O two gives MgO, is the given chemical equation balanced? Check करते हैं कैसे बैलेंसिंग चेक की जाती है। तो Mg plus O two gives MgO, सारे रिएक्टेंट और प्रोडक्ट पे आप स्क्वायर बना दीजिए, एक बॉक्स बना दीजिए जिससे अलग से पता चल जाए। याद रखिए कभी भी इन बॉक्स के अंदर नहीं लिखा जाता, इन बॉक्स के आगे लिखा जाता है। ना ऐड करते हैं, ना माइनस करते हैं, ना डिवाइड करते हैं बच्चों, केवल मल्टीप्लाई करेंगे, वो भी बॉक्स के आगे करेंगे। अब चेक करते हैं क्या ये इक्वेशन बैलेंस है। यहाँ पे एम जी वन देख रहा है, यहाँ पे एम जी वन देख रहा है, एम जी तो इक्वल है, यहाँ पे ऑक्सीजन टू देख रहा है, यहाँ पे ऑक्सीजन वन देख रहा है। मींस हर एलिमेंट इक्वल नहीं है, means this is unbalanced equation. This is unbalanced equation. तो is this chemical equation balance? No, this is not balanced. Clear? Which of the following steps are involved in writing a balanced chemical equation? जब भी हम किसी इक्वेशन को बैलेंस करें तो क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करने चाहिए। पहला, word equation written in formula form, बिल्कुल पहले हमें उसे फॉर्मूला फॉर्म में लिखना चाहिए, ये पहला सही है। Boxes are drawn around each formula and nothing is change inside these box. मैंने अभी अभी बोला कि एक बॉक्स बना लेते हैं हर फॉर्मूला के और उस फॉर्मूले में कुछ भी नहीं लिखा जाता, ये भी सही है। थर्ड कह रहा है number of atoms of different element present in unbalanced equation are listed. फिर हम मेंशन करते हैं कि किस किस के नंबर डिफरेंट है, वो मेंशन किया जाता है, ये भी सही है। ऑल द अबव, मैंने बोला 90% चांस ऑल द अबव के होते हैं, बट 10% नहीं भी हो सकता। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट चॉइस है बच्चों, क्वेश्चन नंबर सेकंड का choice number fourth, all of the above. Clear? अब next question, question number third पूछ रहा है which of the following represents a balanced chemical equation.
बहुत अच्छा क्वेश्चन। अब आपको बैलेंसिंग आती होगी तभी, और बैलेंसिंग में कुछ नहीं है बच्चों। इस चलो मैं फर्स्ट को बता रहा हूँ कि ये बैलेंस है कि नहीं है। तो हमने चेक करा और चेक करने के लिए आपने ऐसे लिखा, तो देखिए एम जी इधर कितने दिख रहे हैं आपको, टू, इधर एम जी टू, क्लियर। इधर ऑक्सीजन कितने दिख रहे हैं, टू रिएक्टेंट साइड में, और इधर भी ऑक्सीजन वन और वन का टू से मल्टीप्लाई हो रहा है, clear, two means both reactant and products are same, means this is the balanced equation. तो हमारा फर्स्ट आंसर आ गया, तो मैं आगे चेक करने की कोई नीड नहीं है। तो this is the first is the correct. सबको आ रहा है बच्चों, बहुत important balancing, balanced chemical equation. चलिए मूव करते हैं बच्चों आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, और सबको समझ में आना चाहिए टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपके सामने है, कह रहा है why we should balance the chemical equation, जरूर आएगा एक क्वेश्चन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो क्यों बैलेंस करना चाहिए? To follow law of conservation of mass, बिल्कुल करेक्ट है। To make the number of atoms of the reactant equals to the number of the atom of the product, बिल्कुल करेक्ट है बच्चों। नंबर ऑफ एटम्स रिएक्टेंट के और प्रोडक्ट के दोनों के इक्वल होने चाहिए, तभी हम बैलेंस, इसलिए बैलेंस करते हैं। To make total mass of the reactants equals to the mass of the product, yes, mass of the reactant should be equals to the mass of the product, ये भी सही है। और मैंने बोला जब ऑल द अबव दिया तो ट्राई करें, 90% टिक लगाने का चांस ऑल द अबव पर ही मिलेगा। This is, this is all of the above, clear. Question number fifth, word equation is a balanced chemical equation. No, word equation balance नहीं होती। जैसे मैं आपको इसी का एग्जांपल दे रहा हूं, magnesium plus oxygen gives magnesium oxide. क्या ये बैलेंस्ड है? अब हमें क्या पता ये बैलेंस है कि नहीं, तो word equation is not a balance. जब भी बैलेंस करनी हो वर्ड इक्वेशन को पहले फॉर्मूला और सिंबल की फॉर्म में लिखना पड़ेगा। ओके, तो this is the false statement. तो आपने देखा तीन टॉपिक्स हमने कवर किए तीन पैसेज में। नेक्स्ट पैसेज नंबर फोर आपकी स्क्रीन पर बहुत इंपॉर्टेंट डाल देना बच्चों, ये पूरी पैसेज ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, very very important, very important. और ये जरूर आएगी बोर्ड एग्जाम्स में, मैं पक्का बोल रहा हूं, important for board exams 2021। तो बच्चों आपको इसके सामने आपको फिगर बेस्ड डायग्राम है और figure based diagram question sorry, तो पक्का आएँगे पेपर में। क्या कह रहा है, एक बीकर है, बीकर में हमने कैल्शियम ऑक्साइड लिया है। कैल्शियम ऑक्साइड का फॉर्मूला सब जानते हैं, सी ए ओ। वाटर ऐड किया है, क्या होता है तो पैसेज पढ़ते हैं।
In the above image, a small amount of quick lime is taken in a beaker, underline quick lime. Quick lime बोलो या लाइम, बात एक ही है। And water is added to it slowly. When we touch the beaker, we feel that the temperature of beaker changes. Temperature beaker का चेंज होगा, बहुत underline, very important. The temperature of beaker. तो मैं आपको पहले रिएक्शन बता दूं इस पूरे टॉपिक की। C A O plus H two O, this is lime, quick lime, एक ही बात है। सी ए ओ एच का होल ट्वाइस और प्लस हीट, क्योंकि हीट रिलीज हो रही है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। कैसी प्रोसेस है बच्चों, आपको पता होना चाहिए, एक्सोथर्मिक। क्लियर? एक्सोथर्मिक है बच्चों, तो आपको पता चल रहा है हीट रिलीज होगी तो बीकर का टेम्परेचर क्या हो जाएगा बच्चों, इंक्रीज हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, पक्का। What is chemical name of the quick lime? Quick lime का केमिकल नेम मैंने आपको बताया था। क्विक लाइम का फॉर्मूला होता है सी ए ओ, नेम होगा calcium oxide. The correct choice is two, calcium oxide. Her question को एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं, आपको पहले वीडियो देखनी है फिर आपको नोट डाउन करना है। आप वीडियो के साथ नोट डाउन मत करिए, पहले पूरी वीडियो को वॉच करिए थोरोली। वीडियो के साथ नोट डाउन करेंगे तो फिर केवल आप लिख रहे होंगे, आपको समझ में कम आएगा। थर्ड क्वेश्चन है, which of the following type of reaction takes place inside beaker? Beaker के अंदर कौन सी रिएक्शन होगी? तो आइए, रिएक्शन आपके सामने ऊपर लिखी हुई है, देखिए, तो दोबारा लिख दे रहा हूं। C A O plus H two O give C A O H का होल ट्वाइस प्लस हीट। अगर आप चेक कर पा रहे हैं तो आप देख रहे हैं दो रिएक्टेंट्स कंबाइंड हो रहे हैं और एक सिंगल प्रोडक्ट बन रहा है। That is called combination reaction. Combination reaction, the correct choice is choice number 4। सबको आया बच्चों? पक्का आ रहा है ना? बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं पक्का कह रहा हूं ये बोर्ड में जरूर आएगा 100%। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ मूव करते हैं। Which of the following reactant reactions represent a combination reaction? अब कॉम्बिनेशन रिएक्शंस की बात हो रही है तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन में आपको पता है टू और मोर रिएक्टेंट्स, हम दो हमारा एक। तो ऐसा कौन सी रिएक्शन दिख रही है जिसमें दो रिएक्टेंट हैं और एक ही प्रोडक्ट है? तो आपको फर्स्ट वाली दिख रही है, that is combination reaction. This is not combination, this is not combination, this is not combination. The correct choice is first. Clear? समझ में आ रहा है सबको? तो अगर आपको समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल जरूर बजा दें, जिससे कि घंटा बजा देंगे आप तो आपको सारे आपके नोटिफिकेशन आते रहेंगे एक नई वीडियो के लिए।
<coughs> Sorry, state true और false. Quick lime reacts vigorously with water to produce slaked lime, releasing a large amount of heat. अभी मैं थर्ड टाइम इस रिएक्शन को लिख रहा हूँ। C A O plus H two O C A O H का whole twice plus heat. Slaked lime बन गया है बच्चों, इसका नाम स्लैक लाइम होता है, वेरी इंपॉर्टेंट है। और हीट बहुत सारी हीट रिलीज होती है, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है और this is the true statement. तो आपने देखा हमने चार पैसेज किए, चार पैसेज नहीं, हमने चार टॉपिक कवर किए हैं इस चैप्टर के। इससे बेटर कोई प्रिपरेशन नहीं हो सकती आपके साथ, याद करिए। अगर मैं डायरेक्ट MCQs देता तो आपको प्रॉब्लम आती, फिर आपको लर्न करने पड़ते, रटने पड़ते। क्लियर? चलिए, तो पैसेज फिफ्थ में आपको डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है और एक पेंटर है जो घर की पेंटिंग कर रहा है, हिंदी में पुताई कर रहा है, और आपने देखा वो पुताई करने के लिए चूना चाहिए होता है, that is. तो क्या है इस पैसेज में देखते हैं। A solution of slaked lime is used for white washing walls. Underline slaked lime. Calcium hydroxide, slaked lime का फॉर्मूला सबको पता है, calcium hydroxide react slowly with the carbon dioxide in air. जो एयर है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्ट कर लेता है और thin layer of calcium carbonate बन जाती है। बहुत important this line. Calcium carbonate is formed after two और three days of white washing and gives a shiny finish. बहुत अच्छे लाइन। आपने देखा होगा दो तीन दिन बाद आपने जिस वॉल पर व्हाइट वॉशिंग की हुई है वो शाइन करने लगती है। किसकी वजह से करने लगती है उसको बॉक्स में डाल दे रहा हूं, that is calcium carbonate. Clear? तो आइए क्वेश्चंस करते हैं बच्चों इस पैसेज के बेस पर। Which of the following is the chemical formula slaked lime? Slaked lime मैंने आपको अभी बताया था सी ए ओ एच का whole twice, this is the slaked lime. Clear? The correct choice is option 2। Which of the following are the example of combination reaction? अब ये क्वेश्चन क्यों टफ है? कोई जब तक आपको रिएक्शन लिखने नहीं आएगी तब तक आप क्वेश्चन नहीं कर सकते बॉस। तो burning of coal that is C plus O two, जब भी किसी चीज को जलाते हैं सी ओ टू बनाते हैं आपको। This is formation of water from hydrogen and oxygen, H two plus O two gives two H two O. Clear? Formation slaked lime from quick lime, ऊपर बताया था मैंने C A O plus H two O gives C A O H का होल ट्वाइस प्लस हीट। अब आप चेक करिए हर रिएक्शन में टू रिएक्टेंट है और एक प्रोडक्ट बनना है, two reactant one product, two reactant one product, means all three are combination reaction, first second third, option all of the above. समझ में आ रहा है सबको बच्चों? पक्का आ रहा है ना बच्चों? क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर मूव करते हैं।
Shining finish of the walls after white washing is due to which of the following chemical compound. Passage में ही आंसर दिया था, मैंने बताया भी था, कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से। देखिए ये दिया हुआ, मैंने बॉक्स में भी डाला था कैल्शियम कार्बोनेट। तो कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से ही वो शाइनिंग फिनिश आती है। The correct choice is fourth. What is the chemical formula marble? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये सारे बच्चों को आना चाहिए। मार्बल, देखिए marble C A C O three. अब मार्बल ही एक्सेल का कंपोनेंट होता है, मार्बल नहीं, that is calcium carbonate. This is also limestone, मैं सारा लिख दे रहा हूं, ओके, और दिस इज कैल्शियम कार्बोनेट। अच्छा क्वेश्चन है, सारा एक ही है। The formula is C A C O three, the correct answer is fourth C A C O three. Clear? अच्छा देखिए, ऐसे जरूर अपनी कॉपी में नोट डाउन करिए। Which of the following gas turns lime water milky? ओ बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लाइम वाटर को मिल्की करने वाली गैस CO2 होती है। मैं आपको बता दूं, lime water C A O H whole twice, this is CO2, that is C A C O three plus H two O. Due to the white precipitate बन जाता है बच्चों, डिटेल में एसिड बेस सॉल्ट में पढ़ते हैं। और लाइम वाटर कैसे हो जाएगा? Milky. Lime water turns milky. Clear? समझ में आ रहा है सबको? पक्का आया बच्चों? तो the correct choice is lime water किससे रिएक्ट करेगा? CO2 से, दैट इज फर्स्ट। सबको समझ में आया कि नहीं आया? तो देखिए इतना अच्छे टॉपिक्स हैं, यही क्वेश्चंस आपके पेपर में आने वाले हैं। अभी केमिकल रिएक्शन का एक पार्ट फर्स्ट है, part second, part third, part fourth आएगा ना, तो पूरा चैप्टर आपको थोरोली रिवाइज हो जाएगा पक्का। तो इसलिए पहले वीडियो को प्रॉपरली वॉच करें, फिर आप सारी क्वेश्चंस को कॉपी में नोट डाउन करें विद पैसेज, और जो मैंने अंडरलाइन किए हैं उन अंडरलाइंस को आप अपनी कॉपी में कर लीजिए। एक आपकी खुद की सेल्फ मेड क्वेश्चन बैंक बन जाएगा, अब कोई भी क्वेश्चन बैंक लेने की नीड नहीं है, समझ में? और जो सेल्फ मेड होगा ना उसकी बात ही अलग होती है बच्चों। क्लियर? तो चलिए आगे मूव करते हैं, और आगे मैंने दिए हुए हैं आपको क्वेश्चन फॉर प्रैक्टिस, आप इनको अपने होमवर्क में करिए और जो आंसर हैं सबके आंसर्स को इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। ओके, पक्का? तो फर्स्ट सेकंड थर्ड एक question, again question for practice four five six seven, seven questions मैंने इस टॉपिक से रिलेटेड आपको किसमें दिए हुए हैं बच्चों, प्रैक्टिस के लिए। तो पक्का आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ये आपको याद रखिए, और वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। क्लियर बच्चों? तो इस तरह से हम और भी वीडियोज लाते रहेंगे।
तो ये एमसीक्यू सीरीज चल रही है Kjb science institute के द्वारा, और जिससे हम चाहते हैं कि हर बच्चा 95 प्लस में मार्क्स लेके आए, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। ओके बच्चों, all the best, bye bye.